वेलकम बैक स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है नैतिक शिक्षा के क्लास में, कक्षा पाँच नैतिक शिक्षा पाठ एक में जो याचना पाठ है, आज उसी के बारे में हम लोग सीखेंगे, समझेंगे। बच्चों, क्लास फोर से रिलेटेड भी नैतिक शिक्षा के सारे वीडियो kanakclasses पर उपलब्ध हैं। आप प्लेलिस्ट के माध्यम से कक्षा चार नैतिक शिक्षा ढूंढ सकते हैं। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। पहला पाठ है याचना। देखिए, याचना का मतलब होता है प्रार्थना करना, रिक्वेस्ट करना। रिक्वेस्ट कर रहा है कौन? एक भक्त भगवान से रिक्वेस्ट कर रहा है। भक्त यानी साधक, जो साधना करता है, भगवान की पूजा करता है ताकि भगवान हमारी या उस भक्त की इच्छाओं की पूर्ति करें। तो देखिए क्या है लाइन, हे प्रभु आनंददाता ज्ञान हमको दीजिए। हे प्रभु आनंददाता, हे प्रभु आनंददाता का मतलब जो ईश्वर जिन्होंने सृष्टि को बनाया है, दुनिया को बनाया है, भक्त उस भगवान से, आनंददाता का मतलब वही सारी खुशियों को देने वाले हैं, भगवान ही, ईश्वर ही। तो भक्त उनसे प्रार्थना कर रहा है कि आप हमको ज्ञान दीजिए, ठीक है। अगली लाइन, शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए। शीघ्र सारे दुर्गुणों को, यानी हमारे अंदर जो भी दुर्गुण है, दुर्गुण का मतलब दूसरों से जलन की भावना, गलत शब्दों का प्रयोग करना, दूसरों को आगे बढ़ते हुए देखकर दुखी होना, और भी जो इस तरह के दुर्गुण हमारे अंदर हैं, बड़ों का सम्मान न करना, तो इस तरह के दुर्गुणों को हमसे दूर कर दीजिए। वो भक्त, वो साधक सबके लिए प्रार्थना कर रहा है, हम सब के लिए, कि हम लोगों को ज्ञान दीजिए और हमारे अंदर जो भी दुर्गुण हैं उन सारे दुर्गुणों को हमसे दूर कर दीजिए। लीजिए हमको शरण में, हम सदाचारी बने। हे प्रभु, हे दुनिया को बनाने वाले परमेश्वर, हे हमारे माता पिता और गुरुजन को भी बनाने वाले परमेश्वर, आप हमको भी अपनी शरण में ले लीजिए और शरण में लेकर हमें सदाचारी बनाइए। सदाचारी का मतलब होता है ना, सच बोलने वाला, लोगों का सम्मान करने वाला, सबकी मदद करने वाला, ऐसा सदाचारी हमको बनाइए। ब्रह्मचारी धर्म रक्षक वीर व्रतधारी बने। हम सब ब्रह्मचारी बने, ब्रह्मचर्य का पालन करने वाले बने, अपने धर्म की रक्षा करने वाले बने। और वीर व्रतधारी का मतलब होता है अपनी बात पर अटल रहने वाले बने, अच्छा काम करने वाले व्यक्ति बने, समाज के लिए अच्छा वह काम करें, अपना पढ़ाई अच्छे से करें, लोगों का आज्ञा का पालन करें अपने से बड़ों का। इस तरह के सारे जो गुण हैं, अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, वो हमको प्रदान कीजिए।
हिंद में पैदा हुए हिंद की संतान है। हिंद का मतलब होता है हिंदुस्तान, ठीक है। हम सब हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं और इसलिए हम सब हिंदुस्तान की, भारत की संतान हैं। हम सब भारत के बच्चे हैं। तो जब हम सब भारत में पैदा हुए हैं और भारत के ही बच्चे हैं तो हिंद की सेवा करें, वरदान ऐसा दीजिए। हे प्रभु, हमें ऐसा वरदान दीजिए कि हम अपने देश की सेवा करें, उसके लिए अच्छा काम करें और अपने देश को आगे बढ़ाएं। कैसे हम अच्छा काम कर सकते हैं देश के लिए, कैसे सेवा कर सकते हैं? अरे भाई, केवल सेना में ही जाकर या पुलिस में जाकर ही देश की सेवा नहीं होती। अगर हम अच्छे सैनिक, अच्छे डॉक्टर बन जाएं, अच्छे इंजीनियर बन जाएं, अच्छे नेता बन जाएं, अच्छे टीचर बन जाएं, तो भी हम अपने देश की ही तो सेवा कर रहे हैं। तो हम सबको ऐसा आशीर्वाद दीजिए, इतना ज्ञान दीजिए कि हम सब अपने देश की सेवा अच्छे से करें और हमारा देश आगे बढ़ता जाए। प्रेम की गंगा बहे दिल में हमारे रात दिन। हे प्रभु, ऐसा आशीर्वाद दीजिए कि हमारे दिल में हमेशा प्रेम की गंगा बहे। प्रेम की गंगा बहने का मतलब है कि हम सबसे प्रेम करें, किसी से हमारी दुश्मनी न हो, हम सबका सम्मान करें, हम सबकी मदद करें, जहाँ जिसको ज़रूरत है हम आगे बढ़कर उनकी मदद करने के लिए खड़े हों, हम अच्छी बातें बतलाएं अपने से छोटे लोगों को, छोटे बच्चों को, और अपने बड़े लोगों से यानी अपने दादा दादी, माता पिता, अंकल आंटी से अच्छी अच्छी चीज़ें सीखें। हमारे मन में सबके लिए प्यार हो, किसी के लिए नफरत ना हो, जलन ना हो। तुमको कभी भूले नहीं, सद्ज्ञान ऐसा दीजिए। हे परमेश्वर, इतना ही नहीं, एक और आपसे विनती है, प्रार्थना है कि हमको इतना ये आशीर्वाद दीजिए कि हम कभी भी आपको ना भूल जाएं। आप परम पिता हैं, आप ही ने दुनिया को बनाया है, आप ही ने हमको बनाया है, तो हम लोग गलती से भी आपको ना भूल जाएं। हमेशा हमारे दिल में आपका ख्याल रहे, आपके प्रति सम्मान रहे, ऐसा हमको सद्ज्ञान दीजिए, सद्बुद्धि दीजिए, ऐसा हमको आशीर्वाद दीजिए, ज्ञान दीजिए। तो बच्चों, इस तरह से पाठ एक का एक्सप्लेनेशन मैंने कर दिया है। उम्मीद है आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ प्रश्नोत्तर हैं, देख लीजिए उसको भी। इस प्रार्थना में प्रभु से क्या देने और क्या दूर करने के लिए कहा गया है? तो बच्चों, इस प्रार्थना में भगवान से जो भक्त है, बच्चा है, वो प्रार्थना कर रहा है कि हमको ज्ञान दीजिए और हमारे दुर्गुणों को दूर कर दीजिए। अगला प्रश्न है, प्रभु की शरण में जाकर हम क्या बन सकते हैं? तो प्रभु की शरण में जाकर हम सदाचारी, ब्रह्मचारी, धर्मरक्षक और वीर व्रतधारी बने या बन सकते हैं। ठीक है, इसका उत्तर यह हुआ। इस प्रार्थना में देश के लिए क्या मांग की गई है?
तो इस प्रार्थना में देश के लिए मांग की गई है कि हम सदैव अपने देश की सेवा करें, अपने देश के लिए अच्छा करें। यहाँ किस सद्ज्ञान की मांग की गई है? यहाँ मांग की गई है कि हे ईश्वर, हम आपको न भूलें, हमारे दिल में प्रेम की गंगा बहती रहे और हम आपको न भूलें। तो इस तरह से ये चारों प्रश्न का उत्तर है। पांचवा है, इस प्रार्थना को याद कीजिए और अपने सर को या गुरुजी को सुनाइए। तो देखिए, इन प्रश्नों के उत्तर का pdf बनाकर उसे भी मैं वीडियो के रूप में बना दूंगा और वो अभी अपलोड रहेगा kanakclasses पर, आप वहां से भी प्रश्नोत्तर देख सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को यह पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और अगर यह पाठ समझ में आ गया, वीडियो अच्छा लगा, ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको और भी नए नए वीडियोज़ मिलते रहें। Thank you.